हेलो एंड नमस्कार, मैं अनु दीवान, स्वागत है आपका ई विद्या चैनल नंबर 9 पर। आज का हमारा सब्जेक्ट है Sanskrit Class IX के लिए और टॉपिक है Partavaranam. तो इसके लिए हमारे साथ हमारे एक्सपर्ट हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं, मैं उनका स्वागत करती हूँ, मिस्टर के सी त्रिपाठी, D L N C R T से। हेलो सर, नमस्कार।
नमस्कार।
सर के साथ जुड़ने के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं double eight double zero double four zero double five nine पर, या फिर आप हमें अपनी queries जो हैं इस टॉपिक से रिलेटेड मेल कर सकते हैं dth.class9@ciet.nic.in। लेकिन इस सेशन की शुरुआत करने से पहले let me just announce you that you are aware that India assumed the G twenty presidency and will convene the G twenty leaders summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in her history as it seeks to play an important role by finding pragmatic global solutions and for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam. तो अब हम अपने सत्र पर दोबारा चलते हैं और शुरू करते हैं आज का विषय सर Partavaranam, यानी कि एनवायरनमेंट से रिलेटेड, प्रकृति से रिलेटेड।
धन्यवाद मैम। ये अयं पाठः सेमुसी पुस्तकात् अस्ति। पूर्वम् अयं पाठः एकादश पाठरूपेण आसीत्, अधुना संभवतः नवमपाठरूपेण अस्ति। किमस्ति? प्रकृतिः समेषां प्राणिनां संरक्षणाय यतते। प्रकृतिः नेचर समेषां प्राणिनां संरक्षणाय, सभी प्राणियों के संरक्षण के लिए प्रयत्न करती है स्वयं। इयं सर्वान् पुष्णाति विविधैः प्रकारैः, ये अनेकों प्रकार से सभी का पोषण करती है। सुख साधनैः च तर्पयति, और सुख साधनों से सबको तृप्त करती है। तो ये पर्यावरण के मुख्य तत्व क्या हैं? पृथ्वी, जलम, तेजः, वायुः, आकाशश्च। पृथिव्य पृथिव्यप तेजो वायु आकाशी। पृथ्वी, जल, तेज, वायु और आकाश, ये इसके प्रमुख तत्व हैं। तान्येव मिलित्वा पृथक्तया वा अस्माकं पर्यावरणं रचयन्ति। तान्येव वही कौन? पृथ्वी, जल, तेज, वायु और आकाश, यही मिलकर के अथवा अलग-अलग हमारे लिए पर्यावरण की रचना करते हैं।
आव्रियते परितः समन्तात् लोकः अनेन इति Partavaranam. यह जो लोक है सब तरफ से आवृत होता है, आच्छादित रहता है, सुरक्षित रहता है, इसी को पर्यावरण कहते हैं। किस प्रकार? यथा अजातः शिशुः मातृगर्भे सुरक्षितः तिष्ठति। अजातः जन्म न लिया हुआ शिशु जिस प्रकार माता के गर्भ में सुरक्षित रहता है, तथैव मानवः पर्यावरण कुक्षौ, उसी प्रकार मनुष्य पर्यावरण के गर्भ में सुरक्षित रहता है। परिष्कृतं प्रदूषण रहितं च Partavaranam अस्मभ्यं सांसारिकं जीवन सुखं सद्विचारं सत्य संकल्पं मांगलिक सामग्रीं च प्रददाति। ये जो परिष्कृत है, शुद्ध जिसे कहते हैं, परिष्कृतम प्रदूषण रहितम, प्रदूषण से रहित पर्यावरण हमारे लिए सांसारिक जीवन सुखों को, सद्विचारों को और सत्य संकल्प तथा मांगलिक सामग्री को प्रदान करता है। प्यारे बच्चों, आपने देखा होगा ये जब कोरोना काल था उस समय सब तरह के वाहन बंद, सब जगह आना जाना बंद, तो उस समय प्रकृति ने क्या रूप धारण किया था? कहा जाता है कि उस समय ये जो ओजोन एक सुरक्षा परत है, उसमें जो छिद्र हो गया था वो भी काफ़ी हद तक ढक गया था। और गंगा यमुना जो हमारी नदियां हैं ये बहुत बहुत ही निर्मल बहने लग गई थी। इसके अलावा जो वायुमंडल में प्रदूषण तमाम तरह का होता था वो भी सर्वथा शुद्ध हो जाता था। यानी ये जो आधुनिक संसाधनों की अधिकता ये प्रदूषण को जन्म देती है, इसको कम करना होगा। सीमित मात्रा में प्रयोग करना तो कोई बुराई नहीं है, लेकिन जब असीमित रूप में प्रयोग होने लगेगा तो प्रदूषण बढ़ेगा, चाहे वो ध्वनि का प्रदूषण हो, वायु का प्रदूषण हो अथवा भोजन का प्रदूषण हो, तरह तरह से जो हमें नुकसान पहुंचाते हैं वैसा प्रदूषण होने लग जाता है। प्रकृति कोपैः आतंकितो जनः किम कर्तुम प्रभवति। प्रकृति के कोप से जो परेशान हुआ व्यक्ति क्या कर सकता है? जलप्लावनैः अग्निभयैः भूकंपैः वात्याचक्रैः उल्कापातादिभिश्च संतप्तस्य मानवस्य क्व मंगलम।
लेखक कहते हैं जलप्लावनैः, जब भीषण जल का प्रवाह हो जाए, अग्निभयैः आग लगे, भूकंपैः भूकंप आए, वात्याचक्रैः ये जो वा, वायु का तेज बहना, बवंडर रूप धारण करना, उल्कापात, ये जो उल्कापात होता है आकाश से, इन सबसे संतप्त माने परेशान पीड़ित मानवस्य क्व मंगलम, मनुष्य का कल्याण कहाँ है। अतएव अस्माभिः प्रकृति रक्षणीया, इसलिए हम सबको मिलकर के प्रकृति की रक्षा करनी चाहिए। कैसे प्रकृति की रक्षा हम कैसे कर सकते हैं, तो वो भी इस पाठ में क्रमशः मिलेगा और जब विचार रखना होगा तो उस समय हम इसको और पुष्ट करेंगे। तेन च Partavaranam रक्षितं भविष्यति, उससे हमारे पर्यावरण, हमारा पर्यावरण रक्षित होता है। प्राचीन काले लोकमंगलाशंसन ऋषयो वने निवसन्ति स्म। प्राचीन काल में लोक कल्याण करने की हेतु, लोक कल्याण करने की इच्छा से, भावना से ऋषि लोग वन में रहते थे। ये तो ही वने सुरक्षितम Partavaranam उपलभ्यते स्म। वन में पर्यावरण सुरक्षित रहता है। तत्र विविधाः विहगाः कलकूजनैः श्रोत्ररसायनं ददति। वहाँ अनेक प्रकार के पक्षी कलकूजन से, अपनी मधुर आवाज से श्रोत्र रसायनम ददति, कान को अच्छा लगने वाला रसायन प्रदान करते हैं। सरितौ गिरिनिर्झराश्च अमृत साधु निर्मलम जलम प्रयच्छन्ति। सरितो नदियाँ, गिरि पर्वत, निर्झर झरने, ये अमृत तुल्य स्वादिष्ट स्वच्छ जल प्रदान करते हैं। वृक्षा लताश्च फलानि पुष्पाणि ईंधन काष्ठानि च बाहुल्येन समुपहरन्ति। और क्या करते हैं? वृक्ष, वृक्ष लताएं, ये फल पुष्प, ईंधन के लिए लकड़ियां पुष्कल मात्रा में हमें उपलब्ध कराते हैं। शीतल मंद सुगंध वन पवनाः औषध कल्पम प्राणवायुम वितरन्ति। शीतल ठंडी, मंद धीमी गति से और सुगंधित जो पवन है, वायु है, वो औषध कल्पम, औषधि के सदृश प्राणवायु हमें प्रदान करते हैं।
परंतु स्वार्थान्धो मानवः तदेव Partavaranam अद्य नाशयति। किंतु स्वार्थ में अंधा हुआ मनुष्य तदेव Partavaranam, उसी पर्यावरण को अद्य आज नाशयति, विनष्टं करोति। स्वल्प लाभाय जनाः बहुमूल्यानि वस्तूनि नाशयन्ति। अल्प लाभ के लिए लोग बहुमूल्यानि अत्यंत कीमती वस्तुओं को विनाश करते हैं। जनाः यंत्रागाराणां विषाक्तं जलं नद्यां निपातयन्ति। लोग यंत्रागाराणां, कारखानों, यंत्रागार, यहाँ पर यंत्र से काम होता है, यंत्रा कारखानों का जो विषाक्त जल है, विषैला जल है, नद्याम निपातयन्ति, नदी में गिराते हैं। उससे क्या होता है? तेन मत्स्यादीनां जलचराणां च क्षणेनैव नाशो भवतु। उससे मछलियों और अन्य जलचरों का उसी क्षण नाश हो जाता है, नष्ट हो जाते हैं। नदी जलमपि तत्सर्वथा अपेयम जायते, और वो नदी जल भी सब प्रकार से अपेय हो जाता है, पीने लायक नहीं रह जाता है। मानवाः व्यापार वर्धनाय वनवृक्षान्, मानवाः व्यापार वर्धनाय वनवृक्षान् निर्विवेकम छिन्दन्ते। मनुष्य अपने व्यापार के बढ़ाने के लिए वन के वृक्षों को बिना विवेक, निर्विवेक काट रहे हैं। तस्मात् अवृष्टिम प्रवर्धते। जब पेड़ ज़्यादा कट गए तो अवृष्टि होने लग गई। अवृष्टि में एक होती वृष्टि होना, अवृष्टि वर्षा होना, वर्षा नहीं होती, यानी सूखा पड़ने लग गया।
एक दृष्टि।
वन पशवश्च शरण रहिताः ग्रामेषु उपद्रवम विदधति। वन पशवः जंगली पशु, शरण रहिता, उनके छिपने के स्थान जो समाप्त हो गए, उनको कहीं शरण नहीं मिल रही, तो ग्रामेषु उपद्रवम विदधति, गांव में ग्रामेषु उपद्रव करते हैं। शुद्ध वायुरपि वृक्षकर्तनात् संकटापन्नो जायते। जो शुद्ध वायु है, पेड़ों के कटने से शुद्ध वायु भी संकटग्रस्त हो जाती है। जब पेड़ ही नहीं रहेंगे तो ऑक्सीजन की कमी होगी, इससे वायु शुद्ध नहीं रह जाती। एवं ही स्वार्थांध मानवैः विकृतिम उपगता प्रकृति एव सर्वेषां विनाशकर्त्री भवति। इस प्रकार स्वार्थ में <coughs> अंधे, स्वार्थ में अंधे मनुष्यों द्वारा दूषित की गई जो प्रकृति है सभी का विनाश करती है। विकृतिम विकृतिम उपगते पर्यावरणे, जब पर्यावरण विकृत हो जाता है, विविधा रोगाः, अनेकों प्रकार के रोग, भीषण समस्या संभवंती और भीषण समस्याएं पैदा हो जाती हैं। तत्सर्वम इदानीम चिंतनीयम प्रतिभाति, ये सब कुछ इस समय चिंतनीय हो जाता है।
बिल्कुल सर ने जिस तरह से चैप्टर के बारे में पूरा डिस्क्राइब किया कि पर्यावरण यानी कि हमारी प्रकृति में क्या-क्या चीज़ें रिलेटेड है, हम क्या-क्या करते हैं, प्रकृति में भूकंप के क्या चीज़ें आती हैं, सूखा पड़ना, ये सब चीज़ें इस चैप्टर के अंदर डिस्क्राइब की गई हैं। अगर संस्कृत का कोई शब्द में आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत आ रही हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं double eight double zero double four zero double five nine पर, या फिर आप हमें मेल कर सकते हैं dth.class9@ciet.nic.in के ऊपर। इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेरीज के लिए सर हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, आपके सभी क्वेरीज को सॉल्व करेंगे, निश्चिंत होकर पूछिए ज़रूर। सर शुरू करते हैं आगे का।
जी मैडम। धर्मो रक्षति रक्षितः इत्यार्ष वचनम। धर्मो रक्षति रक्षितः इत्यार्ष वचनम, ये आर्ष वचन है, माने ऋषियों की वाणी है। क्या है? धर्मो रक्षति रक्षितः, धर्मो रक्षति, धर्म रक्षा करता है, किसकी? रक्षितः, जो जो इसको प्रकृति की रक्षा करते हैं, धर्म के, धर्म की जो रक्षा करते हैं उनकी रक्षा धर्म करता है। पर्यावरण रक्षणमपि धर्मस्यैव अंगमिति ऋषयः प्रतिपादितवन्तः। पर्यावरण की रक्षा भी धर्म का ही अंग है, ऐसा ऋषियों ने प्रतिपादित किया है। अतएव इसलिए वापी कूप तड़ागादि निर्माणम, वापी, वापी माने जल, जल, जल का एक छोटा सा तालाब कह लीजिए, छोटी वापी जिसे कहते हैं, कूप, कुएं, तड़ाग, सरोवर का निर्माण, देवायतन, देवताओं का आयतन यानी मंदिर, विश्राम गृहादि, और जो ये विश्राम करने के घर हैं, इन इन स्थानों की स्थापना करना धर्म सिद्धे स्रोतो रूपेण अंगीकृतम, धर्म की सिद्धि के लिए स्रोत के रूप में स्वीकार किया गया है। बच्चों, यह पाठ अत्यंत सरल है। मेरा निवेदन ये होगा कि आप इस पाठ को प्रसन्नतापूर्वक कम से कम दो तीन बार अपने आप ही पढ़ डालें। जब आप पाठ पढ़ेंगे तो क्योंकि आपकी भाषा, चाहे आप हिंदी भाषी हो या कोई भाषा भाषी हो, उसमें अधिकांश शब्द या शब्दों का जो मूल स्वरूप है वो संस्कृत शब्दों का ही है। जब आप दो तीन बार पढ़ेंगे तो इसका 60-70% इसका जो तात्पर्य है आपको स्वतः ही समझ में आ जाएगा। लेकिन चूंकि ये संस्कृत एक भाषा है, तो भाषा का मतलब जिसे आप बोलो, पढ़ो, लिखो, कम से कम चार जो इसके कौशल हैं, पढ़ना, लिखना, बोलना और सुनना। अगर मैं संस्कृत में एक श्लोक के रूप में कहूँ तो श्रवणम पठनम चैव भाषणम लेखनम तथा, श्रवणम पठनम चैव भाषणम लेखनम तथा चत्वारि कौशलान्याहुः भाषायास्तत्वदर्शिनः। तत्वदर्शी विद्वानों ने भाषा के चार कौशल बताए। आजकल क्या गड़बड़ी हो रही है, भाषा पढ़ी ही नहीं जाती। इसको इस तरह से पढ़ने की कोशिश करें जैसे ये कोई आ, याद कर लो, इतिहास हो गया या समाजशास्त्र हो गया, इस, इसका, इसकी सामग्री जो है वो तो सब तरह की है। संस्कृत में, संस्कृत भाषा में अथवा किसी भी भाषा में जो उपलब्ध सामग्री है वो पूरी तरह से समाजशास्त्र भी है, व्यवहार शास्त्र भी है, विज्ञान भी है। तो इसलिए भाषा को कई बार अभ्यास करना चाहिए। अब आगे है कुक्कुर सूकर सर्प नकुलादि स्थलचरा। देखो प्रकृति में क्या है, स्थल, जल और गगन। स्थल, स्थलचर, जलचर और गगनचर, तीन तरह के प्राणी होते हैं। तो कुक्कुर सूकर सर्प नकुलादि स्थलचरा, कुत्ता, सुअर, सर्प, नेवला, ये जो स्थल में रहने वाले जीव हैं। मत्स्य, कक्षप, मकर प्रभृतयः जलचरा, तो मछली, कछुआ और ये जो आपका क्या कहते हैं क्रोकोडाइल, ये जितने जलचर हैं इन सब की भी रक्षा करनी चाहिए, क्योंकि ते स्थल मलानाम अपनोदिनः, ये जो कुकुर हैं, सूकर हैं और, और कौन सा है, सर्प है, नकुल है, ये स्थल माने धरती का जो मल है उसको नष्ट करने वाले होते हैं। जो दो, दोष है धरती का, सूकर है, क्या योजना है, क्या आवश्यकता है इस पशु की, लेकिन ये स्थल के मल को दूर करता है, स्थल मनापनोदी।
जल में कहते हैं जिस जल में मछलियाँ रहती हैं वो जल भी शुद्ध हो जाता है, क्योंकि जल में जो तमाम कीट विषाक्त ये सब आते हैं वो सब मछली उनको खा लेती हैं और वो उसको शुद्ध कर देती हैं। प्रति प्रकृति रक्षा प्रकृति रक्षया एव लोक रक्षा संभवति। प्रकृति रक्षया एव लोक रक्षा संभवति। प्रकृति की रक्षा से ही लोक रक्षा, संसार की रक्षा संभव है, इसमें कोई संदेह नहीं है। अब जलचर जो हैं, थलचर हैं, नभचर पक्षी, इन सब का हमारे प्रकृति में बड़ा योगदान है। ये बहुत से वृक्ष आपको जत्र तत्र बिना बोए, बिना बीज के बपन किए ही उगे हुए मिलते हैं और वृक्ष का रूप लेते हैं। ये किसके कारण होते हैं? पक्षियों के कारण।
पक्षियों के कारण।
पक्षी उसे खाते हैं और अन्य जगह जा कर के उसे छोड़ देते हैं, तो वहाँ से दूसरे वृक्ष भी हो जाते हैं। तो अब एक संस्कृत की बहुत बढ़िया सूक्ति है, विधाता की सृष्टि में जितने तरह के जीव जंतु हैं, किसी का महत्व कम नहीं। विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचित निरर्थकम। ये संसार जो है विचित्र है, इसमें कुछ भी निरर्थक नहीं है। विचित्रे खलु संसारे नास्ति किंचित निरर्थकम। इस संसार में कुछ भी निरर्थक नहीं है। कैसे समझा आपने? तो कहा अश्वश्चेत धावने वीरः। अगर घोड़े को आप रनिंग में महारथ देते हैं, रनिंग में घोड़े का विशेष महत्व है। अश्वश्चेत धावने वीरः भारस्य वहने खरः। तो बोझा ढोने में किसका महत्व है? खर का, गधे का। तो इसलिए एक तरफ कहाँ गधा और कहाँ घोड़ा, लेकिन दोनों का अपनी घोड़े की बराबरी गधा नहीं कर सकता और गधे की बराबरी घोड़ा नहीं कर सकता। तो प्रकृति में जितने जीव हैं, जलचर, थलचर, नभचर, तुलसीदास कहते हैं जलचर थलचर नभचर नाना, जे जड़ चेतन जीव जहाना। ये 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 सब जो हैं, जितने जीव हैं, सबका इस प्रकृति में महत्व है और सबको बढ़ने, पलने, फूलने का अवसर मिलना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। तो हमारा ये चैप्टर आज यहीं ख़त्म होता है, लेकिन इसकी रिवीजन ज़रूर कीजिएगा। जैसे कि सर ने कहा कि संस्कृत अगर पाँच से छः बार आप पढ़ते हैं तो आपको पढ़ने में और आसानी होगी और इसको समझने में याद नहीं करना पड़ेगा, लेकिन अपनी समझ से लिख सकते हैं। तो इसको रिवीजन ज़रूर कीजिएगा और अगर फिर भी कोई क्वेरी हो तो कॉल भी कीजिएगा double eight double zero double four zero double five nine पर, या फिर आप मेल कीजिएगा D T H dot class nine at C I T dot N I C dot in पर। तो सर हमारा सत्र यहीं समाप्त होता है। बहुत बहुत शुक्रिया आज के सत्र के लिए।
धन्यवाद मैम।
लेकिन आप लोग कहीं मत जाइएगा, क्योंकि हम आपको बता दें कि NCERT text books are now available throughout the country. The textbooks may be purchased directly from the NCERT, uh, uh, NCERT sales counter located at New Delhi, Kolkata, Ahmedabad, Bengaluru or Guwahati. These uh, sales counter will be functional on the all weekdays including the gazetted holidays from uh, 9:30 am to 6:30 pm, also including Saturdays and Sundays. You may also place your order online and the books will be available at your doorstep with, uh, without any fees. And if you want the soft copy of the NCERT textbooks, you can download the PDF from NCERT, uh, Diksha and ePathshala websites and mobile apps. Please visit the website ncert.nic.in and to know more about the authorized vendors. Thank you so much for the session. Please don't go anywhere. We will be right back soon. Namaskar.